हेलो बच्चों, I hope कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आप लोगों की प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी तरीके से चल रही होगी दोस्तों। तो आप में से काफ़ी सारे बच्चों का एक डाउट आ रहा था सर कि इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन किस तरीके से कर सकते हैं या इसके क्वेश्चन को सॉल्यूशन करते हुए किस तरीके से आपको और अन्य डाउट भी आ सकते हैं डियर। तो उन सभी चीज़ों को आज हम लोग क्या करने की बेटा करेंगे कोशिश, समझने की कोशिश करेंगे, जिससे कि आपका सब्जेक्ट का जो नॉलेज है बेटा वो क्या हो सके डियर, बेहतर हो सके। ठीक है, क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, तो दोस्त क्वेश्चन में पूछा जा रहा है what will be the change in the level of water. Water के लेवल में चेंज कितना होगा when the closed rigid tank of volume 0.035 metre cube is slowly heated, the mass of mixture is 10 kg at 0.1 megapascal, water has critical specific volume of 0.004155 metre cube per kg। यानी क्या है कि कोई एक क्लोज्ड रिजिड कंटेनर है, आपको क्वेश्चन में क्या दे दिया गया बेटा कि कोई आपका क्लोज्ड रिजिड कंटेनर है जिसमें कि वाटर है, जिसमें बेसिकली क्या है बेटा, वाटर है, और वाटर के साथ साथ क्या होगा बेटा कि हमारा वेपर भी होगा, कुछ कुछ अमाउंट में हमारा क्या होगा बेटा, वेपर भी होगा। तो और उसको क्या कर रहे हैं बेटा, हम लोग हीटअप कर रहे हैं, उसको अपन लोग सिंपली क्या कर रहे हैं बेटा, नीचे से हीटअप कर रहे हैं। तो अगर मैं हीटअप करूंगा तो क्या होगा, बेसिकली हीटअप करूंगा तो जो लिक्विड होगा वेपर में के अंदर और कन्वर्ट होगा, लिक्विड का वेपर के अंदर क्या होगा बेटा, कन्वर्जन होगा, जिसको कि अपन लोग क्या बोलते हैं बेटा, वेपराइजेशन बोलते हैं। तो यहां से सिंपल सा समझने में क्या आ रहा है बेटा कि जब मैं हीट करूंगा लिक्विड को इस क्लोज कंटेनर के अंदर तो क्या होना चाहिए बेटा, लिक्विड का लेवल कम होना चाहिए। क्यों? क्योंकि वेपराइजेशन हो रहा है। तो जो यहाँ पे स्टीम होगी या जो यहाँ पे वेपर होगा उसकी क्वांटिटी बढ़ेगी, लेकिन लिक्विड की क्वांटिटी क्या होनी चाहिए बेटा, कम होनी चाहिए। लेकिन क्वेश्चन में क्या है बेटा, क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है कि लिक्विड का लेवल क्या होगा इस कंडीशन में, इस कंडीशन में जो आपको क्वेश्चन में गिवन है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है बेटा, और अगर इसको सिंपली वे में देखोगे तो आपको क्या लगेगा, इसका सॉल्यूशन हमको तो पता है क्या होगा बेटा कि लिक्विड का लेवल डिक्रीज करेगा, लेकिन क्या एक्चुअली में ऐसा होगा, इसी चीज को समझना बेटा, इसी चीज को सिंपली क्या करना बेटा, हमको समझना है। तो देखो बेटा, यहाँ पे हम लोग को क्या निकालना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे स्पेसिफिक क्रिटिकल वॉल्यूम दे दिया गया है, स्पेसिफिक क्रिटिकल वॉल्यूम को मैं डिनोट करता हूँ बेटा वीसी से, जिसकी वैल्यू कितनी है, VC is nothing but 0.004155, आपको क्वेश्चन में दे दिया गया है, मीटर क्यूब पर केजी। ठीक है, अच्छा जो मिक्सचर है, जो क्लोज रिजिड कंटेनर में जो मिक्सचर रखा है उसका वॉल्यूम कितना है बेटा, तो अगर हम लोग मिक्सचर का निकालें स्पेसिफिक वॉल्यूम, ये तो क्रिटिकल वॉल्यूम हो गया वाटर कंडीशन में, ठीक है, लेकिन अगर हमको मिक्सचर का स्पेसिफिक वॉल्यूम निकालना हो तो किस तरीके से निकालोगे बेटा, वॉल्यूम पर यूनिट क्या लिखेंगे बेटा, मास लिखेंगे। तो वॉल्यूम कितना गिवन है बेटा, तो कंटेनर का हमारा वॉल्यूम है कितना है बेटा, टैंक का वॉल्यूम है 0.035, 0.035 डिवाइड बाई मास कितना गिवन है बेटा, जो कंटेनर के अंदर जो मिक्सचर का जो मास है वो कितना है बेटा, तो 10 kg है, वो इसकी वैल्यू कितनी बेटा, 10 kg है। अगर मैं डिवीजन कर देता हूं तो स्पेसिफिक वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर कितना हो जाएगा दोस्त, तो आपका हो जाएगा 0.0035।
ये क्या हो जाएगा, इसकी भी यूनिट क्या होगी बेटा, इसकी भी यूनिट हो जाएगी मीटर क्यूब पर केजी हो जाएगी। अच्छा, अब ये दो कंडीशन हमको गिवन है और इन्हीं दोनों कंडीशन के हिसाब से हमको क्या बताना है बेटा, क्वेश्चन का सॉल्यूशन करना है। चलिए समझते हैं किस तरीके से हम लोग कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों ने प्रॉपर्टी ऑफ प्योर सब्सटेंस के अंदर पीवी डायग्राम आप लोगों ने, उम्मीद करता हूं सभी लोग पढ़े होंगे पीवी डायग्राम। अच्छा, उसमें अगर मैं बनाऊं कि प्रॉपर्टी ऑफ प्योर सब्सटेंस में ये हमारा पॉइंट क्या होता है बेटा, जो सबसे टॉप मोस्ट पोजीशन होता है, ये हमारी क्या होती है बेटा, क्रिटिकल पॉइंट होती है क्या? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए बेटा, ये हमारी क्या है बेटा, क्रिटिकल पॉइंट होती है। अच्छा, क्रिटिकल पॉइंट के करस्पॉन्डिंग जो भी प्रॉपर्टी होंगी उन प्रॉपर्टी को अपन क्या बोलेंगे बेटा, उन प्रॉपर्टी को अपन लोग क्रिटिकल प्रॉपर्टीज बोल सकते हैं, चाहे वो क्रिटिकल प्रेशर हो, चाहे क्रिटिकल टेम्परेचर हो, चाहे क्रिटिकल वॉल्यूम हो, ठीक है। तो यहां पे हमारी क्रिटिकल वॉल्यूम की जो कंडीशन, क्रिटिकल वॉल्यूम कितना है बेटा, VC is nothing but is equal to 0.0044, कितना गिवन है, 44, सॉरी 4155 है, 41 आपको क्रिटिकल वॉल्यूम जो गिवन है बेटा उसकी वैल्यू कितनी है, उसकी वैल्यू है आपकी 0.004155। यही आपको क्वेश्चन में डाटा गिवन है। अच्छा, लेकिन जब हम लोगों ने क्या निकाला बेटा कि जो हमारा मिक्सचर था उसका जो स्पेसिफिक वॉल्यूम आ रहा था बेटा, उसका जो स्पेसिफिक वॉल्यूम आ रहा था वो कितना आ रहा था बेटा, 0.0035, 0.0035 आ रहा था। तो यानी 35 की वैल्यू क्या इस क्रिटिकल वॉल्यूम से कम होगी क्या? आपको देखने से क्या लग रहा है बेटा, यहां मैं लिख दे रहा हूं, चूंकि हमारा specific volume of mixture, specific volume of mixture क्या है बेटा, लेस देन है किससे, specific volume of sorry critical volume of water से कम है। स्पेसिफिक वॉल्यूम किससे कम है बेटा, जो हमारा वाटर का गिवन है उससे कम है। तो यानी that means कि हमारी जो कंडीशन है वो कहां पे लाई कर रही है बेटा, इस जोन के अंदर लाई कर रही है, इस जोन के अंदर लाई कर रही है, ना कि इस जोन के अंदर लाई कर रही है, ठीक है। अच्छा, सपोज कर लो कि हमारा इनिशियल पॉइंट, जब मैं हीटअप करना स्टार्ट किया तो ये हमारा क्या है बेटा, इनिशियल पॉइंट है। अच्छा, जब मैं किसी चीज को हीटअप करूंगा, जब मैं किसी चीज को हीटअप करूंगा, चूंकि टैंक का, ध्यान सुनना बेटा, यहीं पे क्वेश्चन का पूरा पूरा सॉल्यूशन टिका हुआ है, चूंकि टैंक का कंटेनर का जो वॉल्यूम है वो क्या है बेटा, फिक्स्ड है, लेकिन मैं हीटअप कर रहा हूं, चूंकि मैं हीटअप कर रहा हूं तो क्या इसका वॉल्यूम बढ़ जाएगा क्या बेटा?
Container का वॉल्यूम क्या मेरा बढ़ जाएगा क्या? तो बिल्कुल नहीं बढ़ेगा। अच्छा, कंटेनर का वॉल्यूम नहीं बढ़ेगा, लेकिन इवेपोरेशन होने की वजह से क्या प्रेशर इंक्रीमेंट हमको देखने को मिलेगी क्या? बिल्कुल प्रेशर देखने, जितना ज्यादा वेपराइजेशन होगा, जितने ज्यादा वेपर के पार्टिकल बनेंगे, उतना ज्यादा प्रेशर होगा। तो यानी मेरी volume throughout the process, अगर मैं हीटअप कर रहा हूं, वन पॉइंट से हीटअप करना स्टार्ट कर दिया, तो मेरा प्रेशर क्या होगा बेटा? मेरा प्रेशर तो इंक्रीज करेगा, लेकिन वॉल्यूम, टोटल वॉल्यूम जो है बेटा, स्पेसिफिक वॉल्यूम की मैं बात नहीं कर रहा हूं, मैं किसकी बात कर रहा हूं बेटा? वॉल्यूम की सिंपली बात कर रहा हूं। तो वॉल्यूम तो क्या है बेटा? कांस्टेंट है, कांस्टेंट है। That means कि हमको क्या देखने को मिलेगा बेटा कि प्रेशर में इंक्रीमेंट हो रहा है, लेकिन हमारा वॉल्यूम क्या रह रहा है बेटा? कांस्टेंट रह रहा है। That's why क्या मैं इसको इस तरीके से दिखा सकता हूं, तो यानी 1 to 2 कुछ इस तरीके से हमारा प्रोसेस हो रहा होगा। क्या आप लोगों को ये पॉइंट समझ में आया बेटा कि मैंने वर्टिकल लाइन में ही क्यों दिखाया बेटा, कि हमारा इनिशियली जब मैं हीटअप करना स्टार्ट किया हूं तब मेरा वन कंडीशन था, जब मैं हीटअप करके किसी दूसरे कंडीशन में पहुंच गया तो 0.2 ये वर्टिकल लाइन से ही क्यों दिखाया जा रहा है बेटा? इसलिए दिखाया जा रहा है क्योंकि कंटेनर का वॉल्यूम जो है बेटा रिजिड है और फिक्स्ड है, तो इसलिए उसका वॉल्यूम कांस्टेंट होगा। लेकिन चूंकि मैं हीटअप कर रहा हूं, जब मैं हीटअप करूंगा तो वेपराइजेशन होगा और वेपराइजेशन की वजह से प्रेशर क्या होगी बेटा? इंक्रीज हो देखने को मिलेगी। अच्छा, जब प्रेशर इंक्रीज होगा तो प्रेशर किस तरीके से इंक्रीज होगा? जब मैं वर्टिकली अपवर्ड की तरफ डायरेक्शन में चलूंगा। That's why ये हमारी क्या हो जाएगी बेटा? कंडीशन नंबर 2 हो जाएगी। अच्छा, अब देखो आप लोगों ने पढ़ा होगा बेटा, क्या एक चीज पढ़ा होगा बेटा, ड्राइनेस फ्रैक्शन, जिसको अपन लोग क्या बोलते हैं बेटा, एक्स से डिनोट करते हैं। ड्राइनेस फ्रैक्शन क्या होता है बेटा? तो mass of vapour upon mass of liquid plus mass of vapour, यही होता है। ड्राइनेस फ्रैक्शन हमको क्या बताता है बेटा, किसी मिक्सचर के अंदर वेपर का कितना कंटेंट मौजूद है उसी को अपन लोग क्या बोलते हैं बेटा, ड्राइनेस फ्रैक्शन बोलते हैं। जितना ज्यादा किसी मिक्सचर के अंदर वेपर होगा उतना ही ज्यादा हमारा ड्राइनेस फ्रैक्शन होगा, जितना कम हमारा वेपर का कंटेंट होगा उतना ही कम हमारा क्या होगा बेटा, ड्राइनेस फ्रैक्शन होगा। That's why dryness fraction की value x is equal to आपको 1 यहां देखने को मिलती है, मैक्सिमम हो सकती है बेटा, और x is equal to 0 आपको यहां पे देखने को मिलती है। तो इसी तरीके से अगर मैं ड्राइनेस फ्रैक्शन की लाइन कुछ मैं ड्रॉ करता हूं, अगर मैं यहां पे कुछ ड्राइनेस फ्रैक्शन की लाइन में यहां पे ड्रॉ करता हूं बेटा, तो कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगी, कुछ इस तरीके से बढ़ती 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 दिखाई देगी आपको बेटा। तो आपको क्या दिखाई दे रहा है बेटा, 0.2 पे जो ड्राइनेस फ्रैक्शन है वो क्या कम दिखाई दे रहा है बेटा? 0.2 पे आपको क्या ड्राइनेस फ्रैक्शन की जो वैल्यू है बेटा, क्योंकि x की वैल्यू किस डायरेक्शन में बेटा बढ़ रही है, जब मैं वॉल्यूम के डायरेक्शन में x direction में मैं बढ़ रहा हूं तो मुझे मेरी ड्राइनेस फ्रैक्शन बढ़ रही है। इसका सीधा सा अर्थ यह है कि x2 जो होगा, x2 जो होगा वो लेस देन होगा x1 से। x2 जो हमारा होगा बेटा वो हमारा x1 से कम हमको दिखाई दे रहा है क्या? बिल्कुल। अच्छा, अगर x2 x1 से कम है तो इसका मतलब क्या है बेटा कि mass of vapour in condition 2 will be less than mass of vapour As condition 1। इसका मतलब क्या है बेटा कि जो लिक्विड है, चूंकि हमारा कंटेनर रिजिड है बेटा, वो उससे ना ही कुछ चीज बाहर आ रही है ना ही कुछ चीज अंदर जा रही है। इसका मतलब क्या है, लिक्विड के लेवल में क्या और देखने को मिल रहा होगा बेटा, चेंज देखने को मिल रहा है। अगर टोटल मिक्सचर का वॉल्यूम क्या है बेटा, कांस्टेंट रह रहा है और वॉल्यूम सॉरी वेपर का जो वॉल्यूम है बेटा 1 के कंपैरिजन में टू स्टेट में क्या हो जा रहा है बेटा, डिक्रीज देखने को मिल रहा है। इसका मतलब क्या है कि mass of liquid at condition 2 will be higher than mass of liquid at condition 1। कैसे लिख दिया बेटा, इस इक्वेशन को ध्यान से देखो कि चूंकि हमारा x2 x1 से क्या है बेटा कम है, that's why इसका मतलब क्या है बेटा, mass of vapour in the state 2 will be lesser than in the state 1 as compare to state 1। इसका मतलब क्या है बेटा कि जब वेपर कम हो रहा है तो इसका मतलब क्या है, at the same time liquid का लेवल तो क्या कर रहा होगा बेटा, लिक्विड का लेवल हमारा राइज कर रहा होगा। लिक्विड का लेवल हमारा क्या कर रहा होगा बेटा, तो राइज कर रहा होगा। तो यानी इसका सॉल्यूशन हमको क्या मिल गया बेटा कि हमारा लिक्विड का जो लेवल है वो हमारे इस कंटेनर के अंदर क्या होगा बेटा, इंक्रीज करेगा। क्यों इंक्रीज करेगा, हमने ये सारे क्वेश्चन का सॉल्यूशन आप लोगों को क्या कर दिया बेटा, समझा दिया है। उम्मीद करता हूं कि सॉल्यूशन आप लोगों को पसंद आया होगा। ऐसे ही किसी और डाउट के अंदर अगर आप लोगों को डाउट आ रहा होगा बेटा, क्वेश्चन के अंदर डाउट आ रहा हो किसी भी क्वेश्चन के अंदर, तो आप हमें भेज सकते हैं। अगर डाउट अच्छा होगा तो उस डाउट को हम लोग जरूर यहाँ पे सॉल्व करके दिखाएंगे। Thank you everyone, मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में।